समान व असमान पद। इस वीडियो से हम सीखेंगे समान व असमान पद यानी like एंड unlike terms क्या होते हैं। बच्चों, अभी तक हमने व्यंजक के पदों यानी टर्म्स ऑफ एन expression के बारे में पढ़ा है। आइए इसे पेड़ आरेख यानी ट्री डायग्राम के माध्यम से दोहराते हैं। जैसा कि यहाँ व्यंजक 6y की घात 2x जमा 3xy दो पदों को संयोजित करके बना है, जिसमें 6y की घात 2x पहला पद और 3xy दूसरा पद है। व्यंजक 6y की घात 2x जमा 3xy में 6y की घात 2x के गुणनखंड 6 y y x है और 3xy के गुणनखंड 3 x y है। यहाँ पर पहले पद में x का गुणांक 6 y की घात 2 व y का गुणांक 6 xy है और दूसरे पद में x का गुणांक 3y व y का गुणांक 3x है। आइए अब हम समान व असमान पदों के बारे में समझें। रीना और राज दो अच्छे दोस्त हैं और उनके पास कुछ खिलौने हैं। राज के पास कुल पांच हाथी, दो शेर और तीन घोड़े हैं। इसी प्रकार रीना के पास सात हाथी, एक शेर और तीन खरगोश हैं। दोनों दोस्तों के खिलौनों को समान व असमान समूहों में विभाजित करें। यहाँ पर समान समूह बनाने के लिए हम रीना और राज के हाथियों को एक स्थान पर रखेंगे और इसी प्रकार शेरों को दूसरे स्थान पर रखेंगे। ऐसे ही अब असमान समूह बनाने के लिए खरगोश और घोड़ों को अलग-अलग स्थान पर रखेंगे। बच्चों, जैसा कि आपने देखा कि हमने यहाँ हाथियों में हाथियों का और शेरों में शेरों का समूह बनाया है, क्योंकि ये समान हैं, जबकि खरगोश और घोड़े असमान हैं, इसलिए इनका एक अलग समूह बनाया है। इसी प्रकार यदि किसी बीजीय व्यंजक के पदों के बीजीय गुणनखंड एक जैसे ही हों तो वे समान पद यानी like terms कहलाते हैं, और यदि इनके पदों के बीजीय गुणनखंड अलग-अलग हों तो ये असमान पद यानी unlike terms कहलाते हैं।
उदाहरण के लिए इस व्यंजक में समान व असमान पदों को पहचानिए। पांच एक्स की घात दो घटा तीन वाई की घात दो जेड घटा सात एक्स की घात दो जमा पांच एक्स वाई जमा चार वाई की घात दो जेड घटा दो एक्स वाई जमा दो ए बी। पांच एक्स की घात दो के गुणनखंड पांच एक्स एक्स हैं। तीन वाई की घात दो जेड के गुणनखंड तीन वाई वाई जेड हैं। सात एक्स की घात दो के गुणनखंड सात एक्स एक्स हैं। पांच एक्स वाई के गुणनखंड पांच एक्स वाई हैं। चार वाई की घात दो जेड के गुणनखंड चार वाई वाई जेड हैं। दो एक्स वाई के गुणनखंड दो एक्स वाई हैं और दो ए बी के गुणनखंड दो ए बी हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पद पांच एक्स की घात दो व सात एक्स की घात दो के बीजीय गुणनखंड एक्स एक्स और तीन वाई की घात दो जेड व चार वाई की घात दो जेड के बीजीय गुणनखंड वाई वाई जेड और पांच एक्स वाई व दो एक्स वाई के बीजीय गुणनखंड एक्स वाई एक जैसे हैं, इसलिए इन्हें समान पद कहेंगे और दो ए बी के बीजीय गुणनखंड ए बी अलग हैं, इसलिए इसे असमान पद कहेंगे। बच्चों, इस वीडियो की मदद से आपको समान व असमान पदों का ज्ञान हो गया होगा। अगले वीडियो में हम कुछ उदाहरणों से इसे और अच्छे से जानेंगे। धन्यवाद।